नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। दोस्तों आज के क्लास में जैसे कि आप लोगों के द्वारा रिक्वेस्ट किया गया था असम पीसीएस का स्पेसिफिक MCQs. Now request, इससे पहले मैंने एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, मैंने आपसे वहाँ पे पूछा था दैट बताइए, मैं एक स्टार्ट करने वाला हूँ, स्पेसिफिक रहेगा सिर्फ और सिर्फ असम स्पेसिफिक एमसीक्यू, जिस जो कि असम पीएससी में पूछने की बहुत ज़्यादा हाईली प्रोबेबिलिटी है। तो आप लोगों ने सब मैंने बोला था that yes we want MCQ series, yes yes we want MCQ series, yes yes, ठीक है। सो इसी के कारण we have brought about this MCQ series, right. Now यहाँ पर जो होने वाली है ट्वेंटी एट्थ मार्च से थर्ड अप्रैल के बीच में जो जो assam related स्पेसिफिक MCQs है, एक एक चीज़ को मैं डिस्कस करने वाला हूँ और इसका एक फॉर्मेट होने वाला है दोस्तों। ये फॉर्मेट को जानिए, ठीक है। जितने भी आंसर्स आपके सही होंगे प्लीज़ आप या तो अपने नोट कॉपी में रफली लिखिएगा दैट हाँ कितना आपका सही हो रहा है, राइट। उसके बाद आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी आपको पार्टिसिपेट करना है। देखो इससे फ़ायदा क्या होगा मैं आपको बतला दे रहा हूँ, राइट। मैं बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हूँ आप लोगों से, right. So I know what happens is that, जैसे सोचो ये वाला आ, आज तो आपने सॉल्व किया, से फॉर एग्जांपल आप आज के आपके सिर्फ दस ही आंसर लाइक क्वेश्चन सही हुए, राइट। फिर दो महीना बाद आप फिर से ये जब सॉल्व करोगे ना, तब आप देखना इंप्रूवमेंट that उस तब तो आप दो महीना पहले तो आपका दस सॉल्व हुआ था, क्या आपका अभी ज़्यादा सॉल्व हो रहा है? अगर ऐसा हो रहा है तो मतलब you are improving. इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ that please आप इसके नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, जिससे आपको बाद में जब ये फ्यूचर में आप रिकॉल कीजिएगा तो आपको लगेगा दैट हाँ yes we have read it, yes हमारा परफॉर्मेंस इंक्रीज हो रहा है। That is what I want from you guys, right. So focus जरूर कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ने से पहले let me remind you that Bhadra IAS Academy लेकर आया है आपके लिए असम पीसीएस का full packed power packed course. So if you at all want to take admissions in our Bhadra IAS Academy, so any time you can contact on to these number, और कभी भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। Recently few high level meetings were conducted to give recognition to Assam's own Unicode. Now what is Unicode here? Unicode का मतलब क्या होता है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। ये एक स्पेशल कोड है जिससे डिमार्केट किया जाता है eco sensitive zones around national parks. दूसरा, it is a separate code chart for Assamese script. तीसरा, it is a pattern of to highlight Assam cultural diversity in global fora. And fourth is it is recognition to Assamese folk dances only. तो जहां ओनली आ जाता है there is a high probability that that is wrong, right. So yes it is in reality as well this is wrong. और ये आप ना एक काम कीजिए, आप इसको पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए दैट क्या सही है। अगर आपने बी ऑप्शन सोचा है तो बिल्कुल एब्सोल्युटली सही है दोस्तों। यह एक असमीज स्क्रिप्ट है, इसके रिलेटेड हम लोगों ने न्यूज़ भी डिस्कस किया था दैट एक हाई लेवल मीटिंग कंडक्ट की गई थी असमीज स्क्रिप्ट को वर्ल्ड रिकॉग्निशन देने में, क्योंकि अभी जो असमीज स्क्रिप्ट यूज़ की जाती है वो बंगाली के नाम पर यूज़ की जाती है, क्योंकि बंगाली और असमीज स्क्रिप्ट ऑलमोस्ट सेम है, राइट। बट असम, असम के लोग चाहते हैं that no our, you know, हमारा जो अपना स्क्रिप्ट है वो अलग एक रिकॉग्निशन जिसको मिले, right. So yes, answer is option B. ये एक सेपरेट कोड चार्ट है असमीज स्क्रिप्ट के रिलेटेड, राइट। अच्छा, ये सब अगर आप सब कुछ पता है सॉल्व कर सकते हैं अगर आपने हमारे, अ, you know, daily जो MCQs, डेली जो करंट अफेयर सीरीज के क्लासेस अगर आप अटेंड करते होंगे तो ऑफकोर्स आपको पता होगा हम लोगों ने सब कुछ करवाया हुआ है, राइट। हाँ, कुछ कुछ क्वेश्चंस है जो कि आउट ऑफ द कंटेक्स्ट भी है, मैं बताते चलूंगा, डोंट वरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following statement regarding major disasters in Assam. Assam में जो मेजर डिजास्टर है उसके रिलेटेड एक रिपोर्ट आया था, उसी के रिपोर्ट के हिसाब से ये क्वेश्चन फ्रेम आउट किया गया है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है flood and erosion are the major ecological problems of Assam. दूसरा है 2017 was the worst year in the last 11 years with respect to ecological disaster. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है? तो देखिए दोनों स्टेटमेंट फ्लड वाला और 2017 एब्सोल्युटली करेक्ट है, इसलिए C was the correct answer here, right. क्यों करेक्ट है? क्योंकि यही अगेन आर्टिकल डिस्कस किया गया हम लोगों के द्वारा दैट उसमें आर्टिकल था that last 11 years में 900 लाइव्स जो है आसाम के लोगों के द्वारा गवाया गया है, जिसमें 2017 जो था वो वर्स्ट ईयर था इन, you know last 11 years. क्यों? क्योंकि 2017 इयर्स में जो है ना 160 लोगों की मृत्यु हुई थी, उसी लिए, उसी लिए यहाँ पे लिखा हुआ है स्पेसिफिकली 2017 वाज द वर्स्ट ईयर, है ना। आप सोचिएगा नहीं यार 2019 में ज्यादा पैंडेमिक के कारण मृत्यु हो गई थी यार। देखो वो पैंडेमिक के कारण एक अलग डेटा है, ठीक है, ध्यान देना। यहां पर क्या बोला जा रहा है, इकोलॉजिकल डिजास्टर के बारे में बात की जाइए, मेजर डिजास्टर्स जो क्या आसाम गवर्नमेंट के रिपोर्ट के द्वारा निकाला गया, राइट, उसके हिसाब से हम लोगों ने इसके बात की है, right. Anyways, next is consider the following statement regarding Brahmaputra river. Okay, पहला स्टेटमेंट है 64 tributaries join river Brahmaputra from the north या फिर right bank. Okay, right bank मतलब समझे ना, जैसे सोचो यह ब्रह्मपुत्र ऐसे करके घुस के इधर से बांग्लादेश में घुस जाती है धुबरी से, राइट। तो इधर वाला जो पोर्शन हुआ ना इसको कहते हैं राइट बैंक, ठीक है, और इधर वाले पोर्शन को लेफ्ट बैंक, ठीक है। सो वही चीज बोला जा रहा है, 64 ट्रिब्यूटरीज जो है ब्रह्मपुत्रा को नॉर्थ या फिर राइट बैंक से जोड़ती है, ये इधर से 64 जोड़ती है, राइट, और, अ, 38 ट्रिब्यूटरीज जो है ये साउथ या फिर लेफ्ट बैंक से जोड़ती है, that is ये वाला, है ना। तो क्या ये सही है? जी हाँ, एब्सोल्युटली सही है। इसके बारे में एक आर्टिकल भी आया था द असम ट्रिब्यून में, उसी से ये आंसर लिया गया, इसलिए yes both the options are absolutely true, जिसमें 64 ट्रिब्यूटरीज नॉर्थ से जोड़ती है एंड 38 ट्रिब्यूटरीज साउथ से जोड़ती है, राइट।
Next is consider the following statement regarding Assam Agriculture University. दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं असम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के related. The main goal of this institution is to produce globally competitive human resource in farm sector and it is also aims to carry out research in both conventional and frontier areas of production optimization in sustainable manner. देखो इसी टाइप के क्वेश्चन जब भी रहेंगे ना, आपको आंख बंद करके इसमें सी ऑप्शन लगा देना है। पूछो क्यों, मैं आपको बता रहा हूँ ट्रिक क्या है ना। देखो आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी अगर बना, कोई भी अगर एग्रीकल्चर या फिर कुछ भी अगर संस्थान बनाया क्यों जाता है, आपको दिमाग पहले ये लगाना है, इसलिए बनाया जाता है जिससे क्या हम लार्जर गोल को सर्व कर सके। लार्जर गोल मतलब ऑफकोर्स आसाम के लोगों, आसाम के इकोनॉमी को प्रमोट किया जाए, ठीक है। तो ये सब करोगे तो, और ये दूसरा, ये पहला वाला दूसरा वाला जो गोल दिया हो ना, this is very generic, very generic, right. तो इस टाइप के जेनरिक अगर स्टेटमेंट्स रहे तो ऑफकोर्स आप आंख बंद करके ये भी मार सकते हैं, बट सब समय मत मारिए, राइट। बहुत समय ये लोग ट्रिक खेल जाते हैं, राइट। ऐसा तो दूसरा वाला पॉइंट दिया हुआ ना, जैसे it also aims to carry out research in both conventional and frontier areas, तो ऐसा आपको ले लगा that it, it is only, it only aims at doing research in highly technicalised area with highly technical university from you know first world countries only. तो इस टाइप से अगर क्वेश्चन दे दे तो बट जिसको ज़्यादा एग्जैजरेट कर रहा है ना कोई ऑप्शंस को, तो वो ऑप्शंस गलत होते हैं, ठीक है। सो एनीवेज आशा करता हूं दैट आपका ये भी सही हुआ होगा, right. Just go through the description one, it is absolutely self explanatory, right. और सिंपली जो आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वेबसाइट में है उसी का कॉपी पेस्ट है और कुछ अलग है ही नहीं। बट ये क्यों दिया गया मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि रिसेंटली ये सब न्यूज़ में था, आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के बारे में न्यूज़ था, राइट। तो आप वो उसने क्या किया है, छोटा मोटा इंसिडेंट, वो सब कुछ नहीं पूछता है, वो सब क्यों पूछेगा भाई। ऐसा कुछ चीज पूछेगा ना जो कि लार्जर कंटेक्स्ट में, अ, आसाम के बच्चों को आना चाहिए, ठीक है। तो उस टाइप से। Next is which among the above statement regarding broom grass recently seen in news is और आर करेक्ट। अच्छा, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। It is a fodder, uh, grass grown in dryland parts of India. Okay, it is a grass variety extensively grown in north eastern states for home sweeping purposes. Okay, special variety of fodder grown in north west of India from indigenous for the indigenous cattles और नन ऑफ द अबव। देखो ये बेसिकली सही आंसर इसका बी है, राइट। बेसिकली इसको कार्बी एंगलोंग प्लेट्यूज में इसको बहुत ज़्यादा उगाया जाता है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी था, हम लोगों ने डिस्कस भी किया था कार्बी एंगलोंग प्लेट्यू के बारे में, याद कीजिएगा, ठीक है। So that's why of course B option is the correct answer regarding broom grass cultivation. वही झाड़ू होता है ना, उसी के बारे में, उसी को कहते हैं ब्रूम ग्रास, ठीक है। Next, consider the following statement regarding Assamese saint scholar Srimanta Shankardeva. Okay, he was a Shaivite saint and a reformer. Okay, दूसरा है Assam government is planning to set up Sankardeva circuit on the lines of Buddhist tourist circuit. जी हाँ, ये न्यूज़ में था, right, that Assam government planning कर रही है, तो दूसरा ऑप्शन तो बिल्कुल सही है। पहला option he was a Shaivite saint नहीं है, ये वैष्णवाइट होगा, ठीक है, तो पहला ऑप्शन गलत है, तो correct option is B only, ठीक है। उसके बारे में डिटेल्स दी हुई हैं that, uh, you know जितने भी सारे प्लेसेस हैं इन, I mean Shrimant Shankar देव के, तो उनको सब कुछ को कनेक्ट किया जाएगा विथ रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसमें नामघर्स के साम-, साथ साथ जो है गेस्ट हाउस का भी कंस्ट्रक्शन किया जाएगा, जिससे बाहर से अगर लोग टूरिज्म पर्पस के लिए असम में आए और उनको एटलीस्ट एक कंफर्टेबल स्टे मिल सके उन गेस्ट हाउस में। डिफरेंट बसेस ट्रांसपोर्ट्स जो है उसको लिंक की जाएंगी, अ, जि-, जितने सारे you know, a, spots हैं आपका जाके असम में, अ, श्रीमंत शंकरदेव से रिलेटेड, राइट। सो ये चीज़ है। Next is United Nations General Assembly has adopted a resolution to proclaim International Day to Combat Islamophobia on which of the following date? 15 February, 25th February, 15th March, 25th March. आप बोलेगा सर ये तो, अ, असम से रिलेटेड नहीं है, कैसे हो गया? देखो Assam is also, uh, I mean there is a huge chunk of Muslim population, right? So, uh, you know we cannot, uh, ignore these kind of facts, uh, per se, right? So anyways, uh, कुछ कुछ अलग भी तो क्वेश्चन हो ही सकता है ना, कि ऐसा APSC ने थोड़ा ना बोला है दैट हाँ सिर्फ और सिर्फ आसाम से ही पूछेंगे, इंटरनेशनल न्यूज़ नहीं पूछेंगे। बिल्कुल पूछते हैं यार, आप उठा के देख लो 2021 का क्वेश्चन, ठीक है। So anyways correct option here will be fifteenth of March. Clear है? चलो, आ, इसमें कुछ बोलने लायक है नहीं, एक्सप्ला-, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज़ है, right? You can do it yourself. Next is recently which among the following north eastern states have proposed to form an state OBC commission? बताइए, न्यूज़ में था, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, असम या फिर Tripura. Of course the option is Assam, क्योंकि असम ने गवर्नमेंट के द्वारा बोला गया था दैट एक, आ, आ, ये जो टी ट्राइब्स है ना उनको बेसिकली सब कैटेगराइजेशन करने के लिए, आ, ये, आ, स्टेट ओबीसी कमीशन का गठन किया जाएगा, राइट। सो इसीलिए न्यूज़ में था। देखो, no separate reservation for tea tribes in the educational institution is there, है ना, except few of the education institution. तो इसीलिए कोशिश की जा रही है दैट सब कैटेगराइजेशन अगर कर दे with the formation of a state OBC commission, then that would be much more better and easier. Next, consider the following statement regarding Brahmaputra river. Brahmaputra river के बारे में अगेन दो, uh, टर्म्स दिए गए हैं, facts. It is a part of consequent drainage system. More than 50% of the drainage basin lies in Bangladesh. बताओ correct option, one only, two only, both, none. क्या लग रहा है, क्या हो सकता है, बताओ तो। आ, देखिए इसका करेक्ट ऑप्शन बेसिकली नीदर है, नो, मतलब एक भी पहला वाला भी नहीं है, दूसरा वाला भी नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो पहले इसके केस में देख लो ना, बांग्लादेश में बोला पचास परसेंट, कॉमन सेंस लगाओ ना भाई, है ना। अगर आप रिवर देखोगे तो इधर से घुस के इन इंडिया और चाइना में ही तो अराउंड आपका पचहत्तर परसेंट हो जाता है, राइट, उससे ज़्यादा ही हो जाता है। बांग्लादेश में तो एक छोटा सा पार्ट इसका देखने को मिलता है, तो पचास परसेंट ड्रेनेज बेसिन बांग्लादेश में कहाँ से हो गया? ये तो कॉमन सेंस लगा के भी इसको रॉन्ग किया जा सकता है, राइट। और पहला वाला भी रॉन्ग है क्योंकि ये कॉन्सिक्वेंट ड्रेनेज सिस्टम नहीं है, rather it is antecedent drainage system, जो क्या लैंडफॉर्म फॉर्म होने के पहले से बहती रहती है। इसीलिए ना, इसीलिए तो आपका तिब्बत से होकर होते हुए या हिमालयाज को भी पार करते हुए आ जाती है। सोचो ना, अगर कॉन्सिक्वेंट होती तो क्या होती ना, अगर जैसे यहाँ पे हिमालय होगा ना तो इसका इसने अपना डायरेक्शन चेंज कर लेना था, इस डायरेक्शन से घूम जाती या फिर इस डायरेक्शन में चले जाती या फिर अपने बैक डायरेक्शन में जाती, राइट। बट ये हिमालयाज होने के बावजूद भी उसको चीरते हुए लंबे बड़े बड़े गॉर्ज बनाकर ये फाड़ते हुए अल्टीमेटली इंडिया में घुसती है, राइट। इसीलिए इसको हम लोग एंटीसीडेंट रिवर फ्लो कहते हैं। कैचमेंट एरिया अगर देख लीजिएगा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लेकिन चाइना में है, बांग्लादेश में मात्र एट परसेंट, मतलब दस परसेंट भी नहीं है टोटल में, राइट। और ध्यान दीजिएगा भूटान में भी इसका है कुछ, राइट। तो ये सब चीज़ें जो है कुछ वो सब ध्यान में हमें रखना पड़ेगा। ऐसा क्वेश्चन अगर आ सकता है दैट बताइए तीन स्टेटमेंट, मतलब स्टेटमेंट दे दिया गया उसमें आपको लिखा हुआ दैट इसका कैचमेंट एरिया जो भूटान में भी लाई करता है, आप सोचोगे यार भूटान में कहाँ से आ गया भाई, बट यहाँ पे कैचमेंट एरिया बोल रहा हूं ना मैं, इसका कैचमेंट एरिया भूटान में जरूर लाई कर रहा है। देखो कैचमेंट एरिया का मतलब पता है आपको, चलो मैं थोड़ा सा ज्योग्राफी यहाँ पे पढ़ा दे रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे इंडिया का मैप ही बना दूं, ठीक है, है ना, आप सोचो यहां से गंगा बह रही है, राइट, इधर से आकर इधर से चले जा रही है, तो देखो ये जो मेन है ये रिवर स्ट्रीम गंगा की, ठीक है, बट अगर गंगा की अगर कैचमेंट एरिया बोलेंगे ना तो वो कैचमेंट एरिया लेकिन इससे भी बड़ा होगा। पूछो क्यों? क्योंकि गंगा से रिलेटेड जो भी ट्रिब्यूटरी जो भी रिलेटेड है ना वो सब कुछ इसके कैचमेंट एरिया, कैचमेंट मतलब समझो ना, कैच मतलब गंगा रिवर जो कैच कर रही है वाटर कहाँ कहाँ से, इन ट्रिब्यूटरीज से। तो ये पूरा एरिया कौन सा है, ये पूरा एरिया जो है ना, ये पूरा एरिया ट्रिब्यूटरीज वाला एरिया भी इसमें इंक्लूडेड होगा, ये पूरा एरिया कैचमेंट एरिया में आता है, ठीक है। तो वैसा अगर कैचमेंट एरिया देखिएगा रिवर ब्रह्मपुत्रा का, तो सिर्फ और सिर्फ एट पॉइंट वन परसेंट एरियाज ही बांग्लादेश में है और कुछ कुछ एरिया भूटान में भी है, ठीक है। समझ में आ गया? आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दिया कीजिए यार दैट हाँ समझ में आता है, राइट, तब हमारा भी मोटिवेशन बना हुआ रहता है हम लोगों का। एनीवेज कंसिडर, अच्छा, according to the Union Ministry of Environment and Forest recent report regarding killing of elephants due to railway collision, अच्छा कुछ कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं आपको बताना which among the following statement is not correct. Okay okay okay, which among the following statement, ध्यान दीजिएगा, इज नॉट करेक्ट बोला गया, ठीक है। चलो हम लोगों ने डिस्कस भी किया था, आ, एक न्यूज़ था जिसमें बतलाया गया था union ministry of environment forest का रिपोर्ट था दैट uh, कैसे समय के साथ साथ एलिफेंट का जो एक्सीडेंट uh, हो रहा है फ्रॉम द रेलवेज वो घट रहा है, राइट। बट साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी देखा था दैट कुछ कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जहाँ पर uh, वो रेट घट रहा है, बट कुछ कुछ ऐसे भी स्टेट्स हैं जहाँ पर वो एक्सीडेंट जो है वो बढ़ रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो एनीवेज स्टेटमेंट्स दिए हुए देखते हैं। There has been a drastic reduction in the elephant killing in Assam over the last years. अच्छा, over the years, okay, drastic, देख लो थोड़ा हाई स्टेटमेंट है, मतलब थोड़ा एग्जैजरेटेड किया हुआ स्टेटमेंट है, बट एनीवेज एक एग्जैजरेटेड स्टेटमेंट मतलब ये नहीं दैट सब समय वो रॉन्ग ही हो, राइट। बट आपको you need to remember those kind of reports first, right, तब उससे आपको पता चलेगा दैट हाँ एक्चुअली में क्या क्या चल रहा है। एनीवेज दूसरा स्टेटमेंट देख लेना, there has there has been overall reduction in elephant killing in India over the years. मतलब ओवरऑल अगर देखोगे एलिफेंट किलिंग में लेकिन रिडक्शन हुआ है ओवर द ईयर्स, जो क्या which is absolutely true, right. So खैर ये तो आप हंड्रेड परसेंट बोल सकते हो, क्योंकि ये देखो ये स्पेसिफिक है ना स्टेट वाइज, तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है दैट सही है क्या नहीं, बट चलो ये क्योंकि ओवरऑल तो रिड्यूस हुआ है तो हाँ ये तो बिल्कुल सही है, तो ये तो कोई गलत नहीं कर सकता, राइट। बट नॉन करेक्ट बोला है, but so so this will not be the answer, right. Next is there has been a reduction in elephant killing in Karnataka over years, है ना, यह आपको देखना पड़ेगा whether it is true और not. All the above statement is incorrect. ये कैसे, ये तो करेक्ट है, तो ये तो खैर ऑप्शन नहीं बना ना जी, है ना, तो इनकरेक्ट तो नहीं है ऑप्शन, है ना। बट uh, अच्छा ये ऐसा भी, ये देखो ये ऑप्शन ही गलत है एक्चुअली में, है ना, ये ऑप्शन अगर दे दिया ना तो यही वाला ऑप्शन सही हो जाता, ठीक है, क्योंकि इनकरेक्ट ये तो मतलब गलत ऑप्शन हुआ ना। सो एनीवेज uh, माफ़ करना, ये ऑप्शन जब बना क्वेश्चन बनाते समय एक्चुअली ये चीज़ को ध्यान नहीं दिया गया था। चलो कोई बात नहीं, सोचो तीन ही ऑप्शन है, ठीक है, तीन ऑप्शन में कौन सा सही है। चलो मैं आपको डेटा दिखा देता हूँ उसके बाद आराम से, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या क्या बोला गया कर्नाटक और असम के बारे में, यही दो कंफ्यूजन है ना। तो देखो असम का अगर देखोगे दो हज़ार अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, पहले था कितना, दो एलिफेंट की मृत्यु हुई थी, उसके बाद दो एलिफेंट की मृत्यु, उसके बाद पांच, मतलब ये तो बढ़ रहा है, आसाम में तो बढ़ रहा है, बट ऑप्शन में क्या हुआ है, there has been drastic reduction, right. तो ऑफकोर्स पहला वाला ऑप्शन जो है ये बिल्कुल गलत है, राइट। सो नॉट करेक्ट बोला है तो पहला वाला ही सही है। अच्छा चलो थर्ड नंबर स्टेटमेंट भी देख ले, there has been reduction in elephant killing in Karnataka over the years, right. देखो यहाँ पे ड्रास्टिक ड्रास्टिक कुछ नहीं यूज किया है, सिर्फ बोला है that elephant killing in Karnataka जो है वो रिड्यूस हुआ है। तो क्या हुआ है देखो, तो दो था, उसके बाद जीरो, उसके बाद वन, राइट। तो हाँ ओवरऑल अगर पहले से देखोगे तो ये घटा है, ठीक है। So this is also true, but पहला वाला क्योंकि ऑप्शन गलत है इसलिए one will be the correct answer है, ठीक है। देखो ओवरऑल भी अगर देखोगे तो ये घटा ही है ना, क्लियरली दिख रहा है हमें, है ना।
Next, consider the following statement regarding North Eastern Regional Agriculture Marketing Corporation Limited, that is NERAMAC के बारे में दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। नेरामैक सपोर्ट करता है फार्मर्स या फिर producers of North Eastern to in to get remunerative prices for their produce, which is absolutely true. It also help, uh, also helps manage, promote, air, uh, aid and expedite the export of raw and finished horticulture produce from northeast region. Absolutely. Again, journalistic statement. तो दोनों यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट पूछ रहा है, C only is the correct answer, right? Just it, go through it. This is a self-explanatory, right? इसी से देखो डायरेक्टली बेसिकली स्टेटमेंट से उठा लिया गया है, है ना? Next, consider the following statement regarding tea production in Barak Valley region of Assam. Okay. Barak Valley uh, contributes more than 50% of tea produce production in state. क्या ये सही है? चलो दूसरा वाला स्टेटमेंट है, there has been a continuous rising trend in tea production from Barak Valley since past decade. Past decade से अगर देखोगे कंटिन्यूअस राइज इन प्रोडक्शन हमें देखने को मिल रहा है बराक वैली में। क्या ये सही है? देखो दोनों यहाँ पे गलत है। क्यों? क्योंकि 50% इतना ज़्यादा प्रोडक्शन थोड़ा ना होता है जी बराक वैली में, और ये घट रहा है, इसलिए एक, एक न्यूज़ भी हम लोगों ने देखा था, है ना। तो एनीवेज क्योंकि करेक्ट पूछा है तो D option will be the correct answer है, क्योंकि दोनों में कोई भी सही नहीं है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखो बराक वैली जो है ये मात्र 6.5% ही टोटल प्रोड्यूस करती है असम का, ठीक है। और अगर देखोगे 2019 लेवल से there is decline in production on Barak Valley. और दूसरा स्टेटमेंट क्या था, there has been continuous rising trend in the you know tea production from Barak Valley since past decade. तो क्या सही है? नहीं ना, गलत है ना, राइट। तो इसलिए D neither one not two is the correct answer. Next question, which among the following places from Assam is enlisted in the list of geological heritage site? बताइए कौन कौन से ऐसे साइट्स है जो कि जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट में इंक्लूडेड है असम से। पहला है उमानंदा आइलैंड, दूसरा है माजुली आइलैंड, तीसरा है नामेरी नेशनल पार्क, चौथा है दीपोर बिल। देखो दीपोर बिल जो है ना ये जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट नहीं है, this is Ramsar site, right. तो फोर तो गया, फोर गया तो कौन सा गया? देखो यहाँ पे, यहाँ से फोर गया क्योंकि डी ऑप्शन गया, राइट। अच्छा अब उमानंदा है, हाँ उमानंदा बिल्कुल है। अगर उमानंदा है तो ये ए बी सी तीनों में है यार, है ना, तो ठीक है। दूसरा वाला है देखो मजुली है, जी हाँ एब्सोल्युटली मजुली है, तो बी और सी में ही कोई आंसर होगा, ए भी गया यहाँ पर, ठीक है। देखो ऐसे करके एविक्शन करते हैं हम लोग, ठीक है। अब थर्ड नंबर में कांटा घूम जाएगा, नामेरी नेशनल पार्क क्या है? एक्चुअली में देखिए नामेरी नेशनल पार्क नहीं है, उमानंदा और माजुली है, राइट। तो इसीलिए C will be the correct answer है, ठीक है। सो, वैसे दिया हुआ है that recently basically geological survey of India के द्वारा कुछ कुछ आइडेंटिफाई किया गया था geological sites across the north east, जिससे जियो टूरिज्म को प्रमोट किया जा सके। असम से जो है माजुली आइलैंड और उमानंदा है, राइट। वैसे अगर मेघालय से देखिएगा ममलू केव और गॉड रॉक्स जो कि थेरिया घाट में है मेघालय का, वो है। त्रिपुरा से अगर देखिएगा चम, चाबीमुड़ा और उनाकोटी है। अरुणाचल प्रदेश से संगीत सरसो लेक है जिसको हम लोग माधुरी लेक भी कहते हैं। उसके बाद मिजोरम से रेक तलांग भी है और नागालैंड से नागा हिल ओफियोलाइट है, राइट। ये सब चीज़ है कुछ कुछ जो आज के क्लास में इतने सारे MCQs। प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखिएगा दैट आपका कितना सारा MCQ सही हो रहा है। I will be very much happy to see your performance in this class, right. So anyways this was all about the discussion, और साथ ही साथ ये भी बता दीजिएगा कैसा लगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।